मॉर्निंग बच्चों, welcome to my channel. बेटा जो आपकी Worksheet 9 है, जो 23 तारीख को आनी थी, वो शिफ्ट होके 27 तारीख को हो गई है, क्योंकि आपकी दशहरे की छुट्टियाँ पड़ गई थी ना, तो इसलिए जो 23 तारीख की आपकी वर्कशीट है उस पर अंदर 23 तारीख लिखा हुआ है, लेकिन वह एक्चुअल में 27 तारीख की है, ठीक है।
Morning student, welcome to my channel. बेटा आज हम Class 7th की विज्ञान की वर्कशीट करेंगे, वर्कशीट नंबर 9, जो कि डेट 23 अक्टूबर की है। चलिए आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे पादपों में पोषण, यानी कि पौधों में पोषण। रचना अपने माता-पिता के साथ पिकनिक पर गई थी। भोजन लेने के दौरान उसने अपने बड़े भाई से राहुल से पूछा कि पौधे अपना भोजन कैसे बनाते हैं, तो राहुल ने उन्हें पौधों में पोषण के बारे में बताया। क्या बताया? सभी जीवों को भोजन की आवश्यकता होती है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण भोजन के घटक हैं। भोजन के ये घटक हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं। इन्हें क्या कहते हैं हम? पोषक तत्व कहते हैं, ठीक है। केवल पादप पौधे ही ऐसे जीव हैं जो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं। ये पौधों द्वारा भोजन तैयार करने के लिए कच्ची सामग्री है, ठीक है बेटा। पौधे अपना खाना खुद बनाते हैं, किसका यूज़ करते हैं? पानी, जल, कार्बन डाइऑक्साइड, खनिज। चलिए, पोषण क्या होता है? किसी जीव द्वारा भोजन ग्रहण करने तथा शरीर द्वारा उसका उपयोग की विधि को पोषण कहते हैं। मतलब हम जो भी खाना खाते हैं तो वो खाना हमारी बॉडी में ग्रहण जो होता है, हमारी बॉडी को जो लगता है उसको पोषण कहते हैं, ठीक है। अब जो पोषण है वो दो प्रकार का है, स्वयंपोषी, विषमपोषी। स्वयंपोषी का मतलब होता है खुद बनाना खाना, ठीक है। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं बनाता है उसे क्या कहते हैं? स्वयंपोषी कहते हैं। और ऐसे पादपों पौधों को स्वयंपोषी कहते हैं। पौधे जो भी होते हैं सब स्वयंपोषी होते हैं। फिर एक विषमपोषी, तो विषमपोषी में क्या होता है? पोषण की वह विधि जिसमें जीव पादपों द्वारा संश्लेषित, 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 संश्लेषित भोजन ग्रहण करता है, विषमभोजी कहलाता है। यानी कि जो पौधों ने खाना बनाया और उसको फिर किसी ने खा लिया तो वो क्या कहलाएगा? विषमभोजी। जैसे सभी जंतु और अधिकतर जीव जो होते हैं वो विषमपोषी होते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन करते हैं। पौधों द्वारा भोजन तैयार करने के लिए कच्ची सामग्री कौन सी है? तो ये तो बहुत ही ईजी है, कच्ची सामग्री का जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज, ठीक है। तो ये आपका हो गया कच्ची सामग्री, इसका ये बेटा फर्स्ट का आंसर हो गया। चलिए सेकंड देखते हैं, पोषण किसे कहते हैं? ये तो बहुत ईजी है, आप यहाँ से सेकंड का आंसर लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए थर्ड देखते हैं, स्वयंपोषी के दो उदाहरण लिखे। बेटा स्वयंपोषी के वैसे तो प्लांट ही होता है एग्जाम्पल, लेकिन आप पौधों, पहला एग्जाम्पल आप पौधे लिख लीजिएगा और दूसरा आप लिख लीजिएगा कुछ जीवाणु, ठीक है। कुछ जीवाणु भी होते हैं जो स्वपोषी होते हैं।
ठीक है, तो यहाँ आपका थर्ड का आंसर कंप्लीट होता है। फोर्थ है बेटा विषमपोषी के दो उदाहरण। तो आप यहाँ से विषमपोषी का कोई भी आप दो जानवरों के नाम भी लिख सकते हैं, ठीक है। गाय हो गया, शेर हो गया, आप अपने हिसाब से लिख दीजिएगा। तो यहाँ आपकी वर्कशीट ख़त्म होती है। आई होप आपको अच्छे से क्लियरली समझ में आया हो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वर्कशीट की वीडियो भी आप यहाँ से देख सकें और जो आपकी पीछे की वर्कशीट रह गई हैं वो भी आप यहाँ से अच्छे से समझ सकें। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.